नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, प्याज के विषय में। प्याज के इतने बड़े फायदे कि आप डॉक्टर भूल जाएंगे। पेट दर्द और शीघ्र पतन का रामबाण इलाज है प्याज। दोस्तों, प्याज के फायदे इतने हैं कि आपको एक ही बार में बताया नहीं जा सकता। हजारों सालों से प्याज का उपयोग दवाओं के रूप में होता आ रहा है। प्याज को अगर आप बस स्वादिष्ट चीज समझते हैं तो यह आपकी बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि प्याज एक एंटीबायोटिक है जो हमारे शरीर से असंख्य बीमारियों को दूर करता है और बहुत सारी बीमारियों का एक रामबाण इलाज है, वो है प्याज। दोस्तों, आज हम Crazy India की तरफ से आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप प्याज का सेवन करके किन-किन बीमारियों का सफाया कर सकते हैं, जिससे कि आपको उन बीमारियों का कभी सामना न करना पड़े। प्याज के फायदे। पहला, पीरियड्स का दर्द। अगर किसी लड़की या महिला को पीरियड के दिनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तो उसको अपने पीरियड्स के एक सप्ताह पहले ही प्याज का उपयोग करना बढ़ा देना चाहिए। आप खाने में अगर सलाद रूप में कच्ची प्याज का उपयोग करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उन दिनों में जो तकलीफ होगी वह बहुत ही कम होगी। motape ka ilaz hai pyaz। अगर आप मोटापे से परेशान हैं और खूब मेहनत के बाद भी आपका वजन कम नहीं हो रहा तो अब आप परेशान ना हो। बस आपको इतना करना है कि आप खाने में कच्ची प्याज का उपयोग करने लगें। प्याज हमारे शरीर की एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट को खत्म करता है, जिससे मोटापा कम होता है। शीघ्र पतन का इलाज है प्याज। अगर आप शीघ्र पतन से परेशान हैं या बिस्तर में अपने साथी के साथ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं तो अब आप परेशान ना हो। सबसे पहले आप कच्ची प्याज को भोजन में शामिल करें। साथ ही अगर आपको शीघ्र पतन होता है तो आप प्याज के रस में हल्का सा घी मिलाकर पीते रहें। इससे आपकी यह बीमारी बहुत ही जल्द खत्म हो जाएगी और आपको शीघ्र पतन की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। कैंसर से बचाता है प्याज। कच्ची प्याज का अगर हम सालों से सलाद के रूप में प्रयोग कर रहे हैं तो आप निश्चित रूप से कैंसर से अपना बचाव कर रहे हैं। सालों तक प्याज खाने वाले लोगों को कैंसर होने के चांसेस बहुत अधिक कम हो जाते हैं।
लू से रक्षा। गर्मियों के दिनों में आप प्याज जरूर खाएं। सब्जी में छोंक के रूप में प्याज उतना ही उपयोगी नहीं होता जितना कि कच्चा प्याज खाना लाभदायक रहता है। अगर आप लू से बचना चाहते हैं तो प्याज को अपने भोजन में, अपने सलाद के रूप में अवश्य ही शामिल करें। अनिद्रा की समस्या को दूर करता है प्याज। अगर आपको नींद अच्छी नहीं आती है या फिर आपको नींद ही नहीं आती है तो अब आप गोलियों से दूर रहें। आप बस अपने भोजन में कच्ची प्याज का उपयोग करना शुरू कर दीजिए और रात्रि भोजन में प्याज को जरूर खाएं। प्याज में इस तरह के तत्व होते हैं जो नींद आने में मदद करते हैं और आपकी अनिद्रा की समस्या का सफाया कर देते हैं। भोजन नहीं पचता है तो प्याज का सेवन अवश्य ही करें। अगर आपको भोजन नहीं पचता है या आपके पेट में मरोड़ की शिकायत रहती है तब आप बस आंख बंद कर कर कच्ची प्याज खाना शुरू कर दीजिए। बेशक एक बार भोजन करो या ना करो, किंतु प्याज जरूर खाएं। प्याज में नींबू का प्रयोग करना सर्वोत्तम हो सकता है। सरदर्द की समस्या का रामबाण इलाज है प्याज। अगर आप अपने सरदर्द से परेशान रहते हैं तो अब आप प्याज आपके सरदर्द को जड़ से खत्म कर सकता है। जो लोग कच्ची प्याज खाते हैं उनको सरदर्द की समस्या का कभी सामना नहीं करना पड़ता। बालों का झड़ना या जल्दी सफेद होना की समस्या का सामना कर रहे हैं तो उसमें भी प्याज रामबाण है। बालों को पूरी ताकत देने के लिए आप क्या-क्या नहीं ट्राई करते, बहुत सारे महंगे महंगे ट्रीटमेंट कराते हैं और रिजल्ट फिर भी कुछ नहीं मिलता और रिजल्ट को देखकर आप परेशान हो जाते हैं। अब आप एक काम कीजिए कि कच्ची प्याज का उपयोग महीने भर लगातार कीजिए। इसके बाद आने वाले रिजल्ट आपको हैरान कर देंगे और आप बालों से संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं को भूल जाएंगे, वो देखते ही देखते गायब हो जाएंगे। ब्लड प्रेशर सही रखता है प्याज। प्याज खाने से व्यक्ति का ब्लड प्रेशर सही रहता है। आपको हाई हो या लो, किसी भी तरह का ब्लड प्रेशर होता हो तो आप कल से ही प्याज को खाना शुरू कर दीजिए। अगर आप कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो आपको कभी भी ब्लड प्रेशर की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, तो देर किस बात की है, आप आज से ही अपने भोजन में, अपने सलाद के रूप में कच्ची प्याज का इस्तेमाल शुरू करें और अपने जीवन से बहुत सारी बीमारियों को निकाल फेंके, जिससे कि आपको कभी भी डॉक्टर के पास ना जाना पड़े और आप डॉक्टर को भूल ही जाएं। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो प्याज के 10 इतने बड़े फायदे कि आप डॉक्टर भूल जाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।